आज हम बनाने वाले हैं ये दोबिया की रेसिपी। ये हमने दोबिया हरे हरे तोड़ लिए थे, उनकी ये हमने दाल अंदर से निकाल ली है, ये मटर जैसी रहती हैं। इनको निकाल के हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से कुछ दिखते हैं ये। और हमने ये दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इनको छील के काट लिया है। कढ़ाई में तेल लिया, उसमें डाला तेज़पत्ता और ये लहसुन। ये हमने हरी मिर्च ली है और ये प्याज, इनको अच्छे से रफली चॉप करके हमने इसे अच्छे से पका लेंगे गोल्डन कलर आने तक। साथ ही डाल दिया इसमें हमने टमाटर, ताकि टमाटर भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। सॉफ्ट करने के लिए इसमें डालेंगे हम मसाले थोड़े से। हमने डाला हल्दी पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर और नमक। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक सकें। मसालों को तब तक पकाना जब तक ये तेल सेपरेट नहीं कर देता। ये देखिए तेल सेपरेट हो चुका है, मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। और ये दोबी दोबिया थी उसे हमने छीला था। उसके बाद इसे हमने अच्छे से थोड़ा सा आधे को हमने इसको पीस लिया है सिलबट्टे में और आधे हमने ऐसे डाली हैं, जो कि ये थोड़ा थोड़ा निमोना की तरह बनता है। इस तरीके से बनाइए, बहुत ही अच्छा लगता है ये। और हरी हरी सब्जियाँ खाइए तो उसका स्वाद ही कुछ अलग होता है और इसमें बहुत ही प्रोटीन होता है। इसलिए अच्छे से इसे मिक्स करके हम पकाएंगे एक मिनट के लिए। और ये हमने आलू जो छील के रखे थे वो भी इसी में डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। मिक्स करने के बाद इसे हम ढक के पकाएंगे दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए इस तरीके से दो मिनट हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे से मसालों में मिक्स हो चुकी है हमारी आलू और ये लोबिया। फिर से हम इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे ढक के। ये देखिए एक मिनट हो चुका है और ये देख रहे हैं ना कितने अच्छे से मसालों में मिक्स हो चुकी है ये। आलू भी हमारी फिफ्टी परसेंट तक पक चुकी है। अब इसमें डालेंगे हम ग्रेवी के लिए पानी। इसमें हमने दो गिलास के करीब पानी डाला है। बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद ढक के फिर से पकाएंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद फिर से चेक करते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से देख रही है। दो मिनट बाद थोड़ा सा इसकी ग्रेवी और गाढ़ी करेंगे। ढक के फिर से पकाएंगे दो मिनट के लिए। फिर उसके बाद चेक करते हैं हम। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं, ग्रेवी हमारी गाढ़ी हो चुकी है। ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी ये। बस गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको हम इसमें डाल देंगे धनिया को। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम, गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद। और ये देख रहे हैं अच्छे से मिक्स कर लिया हमने धनिया को भी। अब इसे हम प्लेट में सर्व करते हैं।
ये देखिए कितने अच्छे से हमारी रेसिपी बनके तैयार हो गई है। इस तरीके से इसे रोटी या पराठे के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। चावल के साथ खाएँगे तो और भी अच्छी, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका। इस तरीके से बनाइए, बहुत ही आसान रेसिपी है। और गाँव में तो ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा उपलब्ध होती हैं। तो ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। Thank you for watching.